प्रमसंमानिय अशो गहलोट साहब, हमारे प्रदेश के अध्यक्ष गोविंडो टास्रा जी, रंधावा साहब, और आज के कारेकम के सूत्रधार आधरनिय ओला साहब, हमारे प्रभारी काजी साहब, अमिता जी, राठोट साहब, जिले के इस तमाम विदाय गण, जितेन जी, चंदेलिया जी, राजकुमार जी, रीटा जी, मंच पर उपस्ति सभी मंतरी गण, पार्टी के पतदिकारी गण, और इस भवे कारेकरम में मौझूद सभी किसान भाईयों, नौजवान दोस्तों, माताओं, बेनों, आधरनी बुज़ुर्गों, मैं इस मौके पर सबस जुनजनू, यहां जैसा ओला साब ने कहा, इंद्रा जी, राजीव जी, राहुल गानी जी, सोनिया जी, सभी यहां लोग आए, और एक जुड़ाव और एक संबन इस परिवार से बना हुआ है, आज स्वर्गिय शीश्राम ओला जी की मूर्तिय का उनावरन, प्रेंका जी क करकलमों से हुआ है, यह अपने आप मेतिहास में एक और कडी जुड़ गई है, हर पीडी का संबन लगातार बढ़ता चला जा रहा है, दोस्तों आप सब जानते हो, आज से 30 दिन के बाद, राजिस्थान की इविदान सभा के चुनाव है, 25 नवंबर को वोट पढ़ेंगे, और प्रियंका गांदी जी ने जो बीड़ा उठाया है, उसमें उनका समर्थन करने के लिए, उनको ताकर देने के लिए, आप सब यहाँ पे आज मौजूद हैं, प्रियंका गांदी जी ने जो मेहनत करी है, चाए वो हिमाचल परदेश हो, कन्नाटक हो, उस सभाएं कर रही अमद परदेश में, तेलंगाना में, राजिस्तान में वो टॉंक में आई थी, दौसा में आई थी, आज जुंजुर में आई हैं, और भी सभाएं होंगी, राहुल जी की होंगी, प्रियंका जी की होंगी, लेकिन हम लोगों ने इन चारों पांचों विदान सभाद छेत्र बल मिलेगा, दम मिलेगा, भारती जिन्ता पार्टी ने जो नौ साल का कुशासन दिल्ली से चलाया है, उसके हम सब गवाँ हैं, कोई वर्ग नो ने छोड़ा नहीं, मद्दम वर्ग हो, सैनेक हो, किसान हो, नौजवान हो, हर विक्ती को जहां से में लेकर लगातार उसके ऐ इसी नीतियों का दिर्मान किया, जिससे लोग परिशान रहे, पीडित रहे, किसानों के खिलाफ तीन काले कानून बनाए, डेर दो साल तक किसान दिल्ली को घेरे बैठे रहे, सेकडों किसानों ने आत्मत्या करी, जुन जुनों के वो लोग, वो किसान जो इस नीतियों के खिलाफ ते, मुख़रों को अपनी बात को बोलते थे, अंत्में केंद की सरकार को, किसानों की डिमान के सामने जुखना पड़ा, और तीनों काले कानून बापिस लेने पड़े, राहुल गानी जी ने प्रेंका गानी जी ने हमेशा नौजवानों की बात रखी है, कुछ नहीं है, शेकावटी में जो ताकत और मदद कॉंग्रेस पार्टी को मिली थी, उसी के दंबर हम लोग ने सरकार बनाई थी, इसलिए आप लोग मत दाइक वो बढ़ जाता है, आपस के मन मुटा बुढा कर, आज हमारा लक्ष दूसरा है, पूरा देश जानना चाहता आए कि राजिस्थान की जनता किस करवट बैठेगी, इन विदान सबा चुनावों के परणाम से आने वाली देश की राजनीतिते होने वाली है, इन चुनावों में भारती जनता पार्टी को समझ में नहीं आ रहा, कि किस मूँ करें, साड़े चार सक बंद कमरों में बैठे रहे, अब चुनाव आ गया, तो रथों और बैठ का यात्रा निकाल रहे हैं, बारते इंदर पार्टी की जो नीती राजिस्थान में रही, सिरफ आरोप लगाने की रही, उंगली उठाने की रही, आज तक मैं बात्पके साथ उसे पूछना चाहता हूँ, राजिस्थान के है, आप अगले पांच सालें परदेश को क्या देंगे, आलोचना करना, बहिमानी करना, लोगों को बरगलाना, हिंदु-मुसल्मान की बात करना, मंदिर मस्जिद की बात करना, ये तमाम बाते करते हैं, और हमारे कौम इसके साथ ही, हमने जो मैनिफेस्टों बनाया, उसके पर सरकार ने काम किया, खाट की, बीज की, बिजली की, पाने की, सड़क की, स्कूल की, शिक्षा की, चिकिच्चा की, इन बातों को लेकर हम आगे बढ़े हैं, और हाज जनता ने बन बना लिया, कि 30 साल की जो परिपार्टी परदेश में कायम हो गई थी, उसको तोड़ना ह हैं, और पात साल, पात साल का जो मामला था, उसको समात करकर, सभी लोग भारी मद्दान करकर, और मैं तो उस मन्ज से कहना चाहता हूं, होला साथ, आपके यहां पे बाचबाने उम्मीदवार दे दिये, और पिछली बार जो जीत कॉंग्रेस पार्टी की हुई थी, उससे बड़ी चीत इस बात जुन्दरूस होने वाली है, मुझे इस बात का पुरा बिश्वास है, मैं आप सब लोगों से कर्वत निवेदन करता हूं, कि एक एक वोट कॉंग्रेस की निशान पर लगना चाहिए, यह हाथ का निशान कॉंग्रेस की पहचान है, और प्रेंका जी क